हेलो दोस्तों, मैं वत्सल आज आपको सिखाऊंगा कि विंडोज़ 10 सिस्टम को विंडोज़ 11 में कैसे अपडेट करें या फिर विंडोज़ 10 सिस्टम पे विंडोज़ 11 कैसे इंस्टॉल करें। तो आपको करना यह है कि आपको सबसे पहले ब्राउज़र पे जाना है और अब सर्च बार में आपको टाइप करना है विंडोज़ 11 डाउनलोड। अब आपको एंटर प्रेस करना है। अब आपको पहले वाले लिंक पे क्लिक करना है, डाउनलोड विंडोज़ 11 माइक्रोसॉफ्ट। अब थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पे आपको दिखेगा विंडोज़ 11 इंस्टॉलेशन असिस्टेंट। अब आपको क्या करना है कि आपको इसको डाउनलोड करना है, इस पे क्लिक करके डाउनलोड बटन पे। तो मैं इसे ज़रा डेस्कटॉप पे पेस्ट कर लेता हूँ। अब आपको क्या करना है, इस सॉफ्टवेयर को रन करना है डबल क्लिक करके। येस पे क्लिक करिए। तो ये कह रहा है use the PC health checkup app to check the compatibility. तो अब आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करना है, इस लिंक पे, get PC health checkup app. तो इस पे क्लिक कीजिए। अब आपको क्लिक करना है यहाँ पे इस लिंक पे, download PC health checkup app. तो एक और सॉफ्टवेयर हम डाउनलोड कर रहे हैं। तो इसको भी मैं डेस्कटॉप पे पेस्ट कर लेता हूँ। तो ये ऐप क्या करेगा कि ये आपको बताएगा कि आपके सिस्टम पे विंडोज़ 11 इंस्टॉल हो सकता है या नहीं हो सकता। तो चलिए इसको रन करके देखते हैं। तो क्या करना है, डबल क्लिक करना है इसके ऊपर। अब आपको इसको टिक मार्क करना है, I accept the terms in the licence agreement, और फिर इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। अब आपको फिनिश बटन पे क्लिक करना है। अब आपको क्या करना है, इस चेक नाउ बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे लिखा आ रहा है this PC meets Windows 11 requirements, यानी कि मेरे सिस्टम पे विंडोज़ 11 इंस्टॉल हो सकता है। तो अगर आपके सिस्टम पे भी ये मैसेज आ रहा है तो आपके सिस्टम पे भी विंडोज़ 11 इंस्टॉल हो जाएगा। अगर ये मैसेज नहीं आ रहा है तो नहीं होगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को क्लोज कर देना है।
इसको भी क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, इस रिफ्रेश बटन पे क्लिक करना है। तो अब हम Windows 11 इंस्टॉल कर सकते हैं। तो क्या करना है, आपको एक्सेप्ट एंड इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। तो हमारी Windows 11 की डाउनलोडिंग शुरू हो गई है। इसमें आपको एक से डेढ़ घंटा लग सकता है। तो अब हमारी Windows 11 की डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुकी है। तो अब हमारी Windows 11 की इंस्टॉलिंग शुरू हो चुकी है। तो अब हमारी Windows 11 इंस्टॉल हो चुकी है और अब हमें क्या करना है कि इस रीस्टार्ट नाउ बटन पे क्लिक करना है। अब क्लोज बटन पे क्लिक करना है। अब आपको क्या करना है, अपने अकाउंट का पासवर्ड डालना है और एंटर पे प्रेस करना है। तो अब आपके सिस्टम पे Windows 11 इंस्टॉल हो चुका है। तो अब आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे करीबन डेढ़ घंटा लगा इसको Windows 10 से Windows 11 में अपडेट करने के लिए। तो इस तरह से आप अपने Windows 10 सिस्टम को Windows 11 में अपडेट कर सकते हैं या फिर अपने Windows 10 सिस्टम पे Windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.